हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल डिजिटल FINANCE पर। यहाँ हम FINANCE की दुनिया को समझने में आपकी मदद करेंगे, इन्वेस्टमेंट, बजट और बिजनेस बनाने और मनी मैनेजमेंट के बारे में सिंपल तरीके से समझेंगे। एक एक्सपीरियंस इन्वेस्टर हो या फिर अभी शुरुआत कर रहे हो, हम आपको सही जानकारी और गाइडेंस देंगे ताकि आप अपने फाइनेंशियल गोल को जल्दी और अच्छे तरीके से अचीव कर सकें। तो बने रहिए हमारे साथ और अपनी फाइनेंशियल जर्नी में। तो दोस्तों, IPO का सीज़न ऑन है और एक से बढ़कर एक IPO आ रहे हैं। तो इसी कैटेगरी में आज हम जिस कंपनी के बारे में बात करेंगे उसका नाम है SRM कंस्ट्रक्शन। और जल्दी ये कंपनी अपना IPO यानी कि इनिशियल पब्लिक ऑफरिंग लाने वाली है। तो ये कंपनी 26 मार्च को ओपन होगी, तो 28 मार्च तक तीन दिन आपको वक्त मिलेगा इसको अप्लाई करने के लिए, और लिस्टिंग जो है तीन अप्रैल को होगी। छोटा सा IPO है 130 करोड़ का, और चलिए इसके बारे में जानते हैं। तो इस IPO डिटेल में ANAlysis करते हैं और वीडियो के एंड में बताएंगे कि क्या आपको इस IPO के अंदर अप्लाई करना चाहिए या आपको इसको अवॉइड करना चाहिए। और आखिर में मैं अपना मेरा ओपिनियन भी बताऊंगा। So let's start. सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि कंपनी करती क्या है। ये कंपनी 2008 में स्टैब्लिश हुई और ये company mainly construction of roads, bridges, tunnel बनाती है और जम्मू और लद्दाख तक ये एक्टिव है। कंपनी के तीन मेजर बिजनेसेस हैं। पहला जो है रोड रोड प्रोजेक्ट्स और सेकंड जो है टनल प्रोजेक्ट्स और जो स्लोप स्टेबलाइजेशन का काम। प्रोजेक्ट की डिटेल्स के लिए और कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट को रेफ़र कर सकते हैं। अगर बात करें कंपनी के फाइनेंशियल्स की, तो कंपनी का जो है रेवेन्यू जो है थर्टीन परसेंट से और PROFIT आफ्टर टैक्स जो है छः परसेंट से बढ़ा है। थर्टी फर्स्ट मार्च को जो कंपनी के एसेट्स देखिए वन हंड्रेड ट्वेल्व करोड़ से लेकर जो है one twenty crore, one thirty seven crore से लेकर लास्ट क्वार्टर जो है वन सिक्सटी एट करोड़ तक आए हैं। कंपनी का रेवेन्यू बढ़ा है एक सौ साठ करोड़ से लेकर आखिर में जो है टू फोर्टी टू करोड़ तक आया है और कंपनी की नेटवर्थ भी बढ़ी है। और बोरोइंग की बात करें जो थर्टी वन करोड़ से जो बोरोइंग फोर्टी सेवन करोड़ तक थी, तो लास्ट क्वार्टर में इन्होंने जो है पाँच करोड़ से जो अपनी बोरोइंग को भी कम किया है। तो ये बहुत मैटर करता है कि कंपनी जो है कंटिन्यू अपने एसेट्स और रेवेन्यू को बढ़ाते जाए, लेकिन उसका बोरोइंग भी जो है वो एक लिमिट के अंदर। तो चलिए कंपनी के फाइनेंशियल से देख लिए जो कि फंडामेंटल काफ़ी मजबूत बता रहे हैं। अब फाइनेंशियल के बाद जो है कंपनी के PERFORMANCE पे बात करते हैं। कैप जो है चार सौ इक्यासी करोड़ दिखा रहा है और कंपनी का आर ओ सी कि कंपनी की जो PERFORMANCE के लिए जो मेजर मैट्रिक्स हैं वो आर ओ सी और आर ओ ई है, रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड और return on equity. So R O C जो कंपनी का है वो ट्वेंटी नाइन परसेंट है और डेट टू इक्विटी जो है फिफ्टी परसेंट है। तो डेट टू इक्विटी भी जो है एक नॉर्मल रेंज के अंदर है, ज़्यादा ना ज़्यादा है ना बिल्कुल कम है, तो फिफ्टी परसेंट तक जो है चल जाता है। उसके बाद जो है PROFIT आफ्टर टैक्स मार्जिन जो है अराउंड नाइन परसेंट के आसपास है और कंपनी का अगर अर्निंग पर शेयर की बात करें तो प्री IPO का जो फ़िलहाल जो है ग्यारह का दिखा रहा है, ग्यारह रुपीज़ का, और पोस्ट IPO जो बारह रुपीज़ यानी कि अर्निंग पर शेयर भी बढ़ेगा। और पी की बात करें जो एटीन का पी है, जो पोस्ट IPO जो सेवनटीन का हो जाएगा। तो खासकर पी की बात करें तो पी जो है काफ़ी कम है कि प्राइस टू अर्निंग रेशो तो जितना कम हो उतना बेहतर है। तो कंपनी का अगर हमने फंडामेंटल्स की बात करी तो फंडामेंटल्स काफ़ी अच्छे बताए जा रहे हैं। उसके बाद जो पी रेशो भी है वो भी अच्छा है। लेकिन अगर कंपनी के मार्केट कैप की बात करें तो चार सौ अस्सी करोड़ है, पाँच सौ करोड़ के अंदर की कंपनी है। इनिशियली फाइव थाउजेंड करोड़ के अंदर की जो कंपनी है उनको जो है स्मॉल कैप समझा जाता है, लेकिन ये जो है पाँच सौ करोड़ के भी नीचे है, तो ये माइक्रो कैप कंपनी है। तो इसके अंदर जो है रिस्क रिवार्ड रेशो काफ़ी हाई होता है, यानी इसकी कंपनी के अंदर जो है कि आपका जो है एक लाख के एक करोड़ भी हो सकते हैं और आपके एक लाख की जो है दस हज़ार भी हो सकते हैं। तो कंपनी के अंदर ग्रोथ का प्रोस्पेक्ट बहुत है। फोर एटी करोड़ से जो है अगर यहाँ से कंपनी फोर एटी करोड़ से ले वन थाउजेंड करोड़ तक भी जाती है तो आपका इन्वेस्टमेंट डबल कर सकती है। तो काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है, जैसे कि FINANCE के अंदर तो बेहतरीन का, काम कर रही है, PERFORMANCE का इंडिकेटर भी जो है अच्छा बता रहा है। अगर कंपनी के जो है इसी जैसी इसी सेक्टर में काम करने वाले जो है कंपनी को जिन्हें हम पीयर्स कहते हैं, पीयर्स कंपनी से अगर उसकी कंपैरिजन किया जाए तो यहाँ पर हमें तीन कंपनियाँ नज़र आते हैं, मैन इंफ्रा कंस्ट्रक्शन और सीमेंटेशन इंडिया लिमिटेड और लिखिता। तो इन सब में जो है अर्निंग पर SRM CONTRACTORS का ज़्यादा बता रहा है। उसके बाद जो है नाइन्टी का जो है अर्निंग पर शेयर जो बेसिक और डिलूटेड भी जो है नाइन्टी का है, सब में ज़्यादा है। और अगर पी की बात करें तो ये इन मैन इंफ्रा कंस्ट्रक्शन का जो फोर्टी सिक्स का पी है, सीमेंटेशन का भी फोर्टी सिक्स का है, लेकिन एस आर एम का जो है यहाँ पे पी तो मेंशन नहीं किया, लेकिन जैसा हमने लास्ट स्लाइड में देखा तो पी जो सेवनटीन का है, लिखिता का भी सेवनटीन का है, तो इसका पी अच्छा है। आर ओ एन डब्ल्यू जो है थर्टी परसेंट, ये भी जो है अमोंग हाईएस्ट है, जो नई इक्विपमेंट या मशीनरी को ऐड करने के लिए। तो इससे जो है फ्यूचर के अंदर लॉन्ग टर्म के अंदर देखा जाएगा, अगर न्यू मशीनरी और जो है इक्विपमेंट्स आएंगे तो इससे जो है सेल्स बढ़ेगी, यानी प्रोडक्शन बढ़ेगा, उससे सेल्स बढ़ेगी, जिससे जो है इसका जो असर जो है इसके फाइनेंशियल के अंदर दिखाई देगा। सेकंड जो है इनका जो डेट रिपेमेंट है बोरोइंग्स है, तो उसको पे करने के लिए जो ये IPO ला रहे हैं। उसके बाद जो है वर्किंग कैपिटल के अंदर भी उनको रिक्वायरमेंट है और उनके कुछ जो जॉइंट वेंचर्स हैं तो उसको भी इन्वेस्ट करने के लिए और जनरल पर्पज़ उनके ये है। और साथ में कंपनी को जो है बारह सौ करोड़ से ज़्यादा का जो है एज ऑफ now उनके पास जो है ऑर्डर्स है। तो कंपनी का अगर ओवरऑल सब कुछ अच्छा बताया जा रहा है। अगर कंपनी की IPO की बात करें तो जैसे मैंने शुरुआत में बचा बताया कि ट्वेंटी सिक्स से लेकर ट्वेंटी एट तक है और आपको एक अप्रैल को अलॉटमेंट हो जाएगा।
कि और फिर दो अप्रैल को जो आपका फंड जो है रिफंड मिलना शुरू हो जाएगा, तीन तारीख को आपका लिस्टिंग हो जाएगा। इसके अंदर जो है 200 से 210 का जो है प्राइस बैंड रखा गया है, तो आपको 210 से सिलेक्ट करना चाहिए। तो सब्सक्राइब और सब्सक्राइब होने के चांसेस है। फेस वैल्यू टेन है तो फ्यूचर में स्प्लिट और बोनसेस के मिलने के जो है हंड्रेड परसेंट चांसेस है। और कंपनी का जो टोटल इशू जो है वो थर्ट एक सौ तीस करोड़ है, जिसके अंदर फ्रेश इशू एक सौ तीस करोड़ का है। तो पूरा पूरा फ्रेश इशू है और N S C B S C दोनों पे लिस्ट होगा। तो इसके अंदर रिटेल कैटेगरी के थर्टी फाइव परसेंट का जो कोटा रखा गया है और क्यू आई बी के लिए फिफ्टी परसेंट और एच एन आई के लिए फिफ्टीन परसेंट। तो रिटेल के लिए भी अच्छा खासा अमाउंट रखा गया है। अगर इसको और फिफ्टी परसेंट तक होता तो और चांसेस बढ़ सकते हैं, लेकिन थर्टी फाइव परसेंट भी इनफ है। रिटेल कैटेगरी के लिए आपको सत्तर लॉट, सत्तर शेयर्स का लॉट अप्लाई करना पड़ेगा, तो चौदह हज़ार सात सौ इसके अंदर अमाउंट हो जाएगी और maximum retail category thirteen lots को अप्लाई कर सकती है। तो एक लाख इक्यानवे हज़ार तक अमाउंट तक आप अप्लाई कर सकते हो। उसके बाद जो H N I, H N I है तो मैक्सिमम सिक्सटीन लॉट तक का आपके पास चांसेस है। अब बात करें इसका आखिर में कि लिस्टिंग गेन कितना होगा, इसके अंदर PROFIT कितना होगा। तो अगर GMP की बात करें तो लास्ट जो पाँच IPO की बात करें तो उसके अंदर पाँच में से चार यानी एटी परसेंट IPO के अंदर जो है माइनस के अंदर लिस्टिंग हुआ है। लेकिन उसके साथ ही आप अगर उनका एस्टिमेट ले GMP भी देखेंगे तो आर के स्वामी जिसका ज़ीरो परसेंट था, जे जी केमिकल टू परसेंट और गोपाल स्नैक्स का तो माइनस सिक्स तक गया था। तो इनका GMP जो है कम था और लिस्टिंग भी काफ़ी ख़राब हुई। कुछ आई पी ओज़ अच्छे थे जैसे गोपाल स्नैक्स वगैरह, तो मैंने पर्सनली उसके अंदर अप्लाई किया था, हालांकि मुझे IPO नहीं मिला, लेकिन इसके अंदर भी काफ़ी नुकसान हुआ। तो मार्केट फ़िलहाल वोलेटाइल है, डाउन ट्रेंड के अंदर बता रहा है, तो आपको सोच विचार करके आखिरी दिन इसको अप्लाई करना चाहिए। नाइनटीन परसेंट का GMP बता रहे हैं, चालीस रुपये और दो सौ दस रुपये इसका प्राइस रखा गया, तो टू फिफ्टी पे लिस्ट होने के चांसेस एज़ पर GMP है। लेकिन अगर मार्केट और डाउन ट्रेंड में है तो नाइनटीन परसेंट से जो है लास्ट में five to six percent ten percent के अंदर ही इसका रहेगा। और अगर मार्केट अगर अच्छा से बाउंस बैक करता है तो मे बी आपको फिफ्टीन से ट्वेंटी परसेंट तक की लिस्टिंग गेन मिलने के चांसेस है। अगर इसको हम शरिया कंप्लाइंस से देखेंगे तो शरिया बोर्ड के हिसाब से जो छः क्राइटेरियाज हैं, तो उसका बिजनेस भी हलाल है और इम्परमिसिबल इनकम भी पाँच परसेंट से कम है और debt to total asset ratio भी जो है थर्टी थ्री परसेंट से कम है। तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं, हलाल है आपके लिए। लास्ट में मेरा ओपिनियन मैं आपको बताऊंगा। तो कंपनी के फाइनेंशियल मुझे काफ़ी अच्छे लगे और कंपनी की PERFORMANCE भी अच्छी है, डेट भी कुछ ज़्यादा नहीं है और कंपनी का GMP भी ठीक ठाक दिखा रहा है।
तो मोस्टली मेरा ये रहता है कि कम से कम टेन परसेंट का तो टेन टू ट्वेंटी परसेंट का जो है लिस्टिंग गेन हो, तो मैं इसके लिए अप्लाई करूँगा, लिस्टिंग गेन के लिए अप्लाई करूँगा। लेकिन लॉन्ग टर्म के लिए मेरा इसके बारे में विजन नहीं है, क्योंकि कंपनी काफ़ी माइक्रो है, माइक्रो स्मॉल कंपनी है और ऐसी कंपनी इसके अंदर जो है ऐसे वक्त के अंदर कि मार्केट थोड़ा सा वोलेटाइल है, तो मैं थोड़ा अवॉइड करूँगा, देखूँगा इसका लिस्टिंग गेन। अगर लिस्टिंग गेन अच्छे होते हैं तो फिफ्टी परसेंट PROFIT बुक करना और फिफ्टी परसेंट जो है लिस्टिंग गेन उसको लॉन्ग टर्म के लिए रखने की मैं कोशिश करूँगा। तो आप भी कमेंट कर सकते हैं कि आपको हमारा ANALYSIS कैसी लगी और इस बारे में आपका क्या ओपिनियन है।